Hello everyone, Divya's super kitchen पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। जब भी कोई त्योहार आता है तो सभी के घरों में पुए पकवान बनने लग जाते हैं, इसलिए आज मैं लेके आई हूँ बहुत ही मजेदार, बहुत ही टेस्टी रबड़ी मालपुआ की रेसिपी। रबड़ी मालपुआ इतना टेस्टी होता है कि अगर आप एक बार बना लेंगे तो बार-बार इसे ही बनाना चाहेंगे। और ये रेसिपी भी बहुत आसान है और जल्दी बन भी जाती है और इसमें बनाने में बहुत ज़्यादा मेहनत भी नहीं है। एक बार आप बना लीजिए तो आपको बहुत पसंद आने वाला है। अगर आपको मेरी ये वाली रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए फटाफट से देख लेते हैं इसे कैसे बनाते हैं।
रबड़ी मालपुआ बनाने के लिए यहाँ पे मैंने फुल क्रीम दूध लिया है, डेढ़ लीटर। दूध को गैस पे रख देंगे और गैस का फ्लेम हाई कर देंगे और हाई फ्लेम पे बॉयल आने का, एक उबाल आने का वेट करेंगे। तो लगातार मैं इसको हिला रही हूँ, हिलाते हुए रबड़ी बनाएंगे इसको। तो जब एक बॉयल आ जाएगा तब गैस का फ्लेम स्लो कर देंगे और स्लो फ्लेम पे रबड़ी बनाएंगे। तो 20-25 मिनट तक इसको पकाना है। तो मैं लगातार हिलाते जा रही हूँ इसको, और जो ये साइड से लग जाता है इसको भी स्क्रैच करके निकालते जाएंगे और इसी में मिलाते जाएंगे दूध में, जिससे ये और भी थिक रबड़ी बन के तैयार हो जाएगी। तो आप देख सकते हो पहले से दूध काफ़ी कम हो गया है। तो दूध को काफ़ी रिड्यूस करना है, कम कर लेना है। उसके बाद जब ये ऐसा थिक हो जाएगा तब ये रबड़ी जैसी बन के तैयार हो जाती है। तो इसी से मालपुआ बनता है। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा चीनी डाल देती हूँ। तो मैं यहाँ पे दो चम्मच चीनी डाल रही हूँ, क्योंकि चीनी यहाँ पे बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे, क्योंकि चाशनी वाला मालपुआ बना रही हूँ, इसलिए चीनी बहुत ही कम डालेंगे, हल्का सा चीनी डाल देंगे। तो चीनी डाल के मिला दिया है मैंने इसको अच्छी तरह से, और यहाँ पे इलायची का पाउडर भी डाल देंगे थोड़ा सा, और फिर इसको मिक्स कर देंगे अच्छी तरह से। तो अब ये रबड़ी बन के तैयार हो गई है। गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और फिर इसको ठंडा कर लेंगे। तो जब ये अच्छी तरह से पूरी तरह से ठंडी हो जाएगी तब आप देख सकते हो तब ये और भी गाढ़ी हो गई है, ऐसी हो गई है। तो थोड़ा सा गार्निशिंग के लिए अलग से रबड़ी को निकाल के रख लेंगे। तो ये मैंने प्लेट में निकाल लिया है। अब जो ये रबड़ी बन गई है इसको बोल में ट्रांसफ़र कर लिया है और इससे मालपुआ बनाएंगे। तो यहाँ पे थोड़ा-थोड़ा सा मैदा डालेंगे और फिर इसको मिक्स करते जाएंगे। तो इसमें बहुत ज़्यादा मैदा नहीं डालना है, बस इसकी बाइंडिंग के लिए डालना है। तो चार या छः चम्मच ही मैदा डालेंगे, जिससे ये रबड़ी मालपुआ बहुत टेस्टी बन के तैयार होगा। और यहाँ पे मैंने थोड़ा सा नारियल ले लिया है, जो सूखा हुआ नारियल होता है, और थोड़ा सा सौंफ ले लिया है, उससे भी डाल देंगे। सौंफ को भी मैंने थोड़ा सा दरदरा कूट लिया था, सबको डाल के मिला लिया है। और थोड़ा थोड़ा सा दूध डालेंगे और थोड़ा सा बैटर को पतला कर लेंगे।
क्योंकि थोड़ा सा ये बैटर जो है वो बहुत गाढ़ा लग रहा है तो मैं इसको थोड़ा सा पतला कर देती हूँ। आप चाहो तो इसको मिक्सी में भी डाल के फेंट सकते हो। तो यहाँ पे अच्छे से इसको फेंट रही हूँ मैं। और आपको अगर इसमें नारियल या सौंफ कोई भी चीज़ें पसंद नहीं है तो आप स्किप कर सकते हो। तो इसकी कंसिस्टेंसी ऐसी होनी चाहिए। ये बैटर बनके तैयार हो गया है। मैंने इसको अच्छी तरह से फेंट लिया है, आप देख सकते हो। तो ये बैटर बनके तैयार है। अब इसको आधे घंटे के लिए रख देंगे। जब तक ये सेट हो रहा है तब तक मैं यहाँ पे चाशनी बना लेती हूँ इसके लिए। तो फिर एक कप मैंने चीनी डाला है तो एक ही कप पानी डालेंगे, यही मेज़रमेंट रखेंगे, तभी परफेक्ट चाशनी बनके तैयार होती है। एक कप चीनी के लिए एक कप ही पानी डालना है और गैस का फ्लेम हाई कर देंगे और फिर इसको लगातार हिलाते हुए चाशनी बना लेंगे। तो जब इसमें एक बॉयल आ जाएगा तब गैस का फ्लेम स्लो कर देंगे और 10-12 मिनट के लिए इसको पका लेंगे। ये एक तार की चाशनी नहीं बनानी है, पतली सी चाशनी बनानी है, इसको बहुत ज़्यादा गाढ़ी नहीं करनी है। तो यहाँ पे मैं हल्का सा एक पिंच केसर डाल रही हूँ। सैफरॉन से इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है और फिर इसका कलर भी बहुत अच्छा आता है। तो आप केसर अगर हो सके तो ज़रूर डालें और इलायची पाउडर में मैंने थोड़ा सा डाल दिया है। अगर ये सब चीज़ें नहीं हैं आपके पास तो आप स्किप कर सकते हो, आप इसके बिना भी बना सकते हो। तो आप देख सकते हो ये चाशनी बन के तैयार है। थोड़ा सा चेक कर लेंगे, थोड़ी सी चिपचिपी जैसी हो जाए, बस ऐसे ही होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा इसकी एक तार की चाशनी नहीं बनाएंगे। अब बैटर को यहाँ पर देख लेते हैं, जो मैंने रखा था आधे घंटे के लिए सेट हो गया है। अब ये मालपुआ बनाने के लिए तैयार है। तो मालपुआ बनाने के लिए एक बर्तन ले लेंगे। यहाँ पे मैंने फिर से दूसरा पैन रख दिया है और उसमें घी डाल दिया है। घी डालेंगे इसमें क्योंकि घी से कोई भी मिठाई बहुत टेस्टी बनता है, लेकिन आप अगर नहीं डालना चाहते हैं तो आप ऑयल में भी बना सकते हो। तो यहाँ पे छोटा-छोटा सा ऐसे उठाएंगे स्पून से इसका जो बैटर है और उसको डाल देंगे। छोटे बड़े साइज़, जो भी साइज़ आपको पसंद है आप उसे डाल सकते हो। एक साइड से हो जाएगा तो ऐसे फ्लिप कर देंगे, पलट देंगे। उलट पलट करते हुए इसको गोल्डन ब्राउन कलर का होने तक इसे फ्राई करेंगे और गैस का फ्लेम लो रखेंगे। लो फ्लेम पे ही इसको पकाना है, बहुत ज़्यादा इसको हाई फ्लेम पे नहीं फ्राई करना है। तो मैं लगातार इसको देख रहे हो आप उलट पलट कर रही हूँ। थोड़ी थोड़ी देर में इसको पलट देंगे। जब ये अच्छी तरह से ब्राउन कलर का हो जाएगा, गोल्डन ब्राउन कलर का, तब एक एक करके ऐसे निकालते जाएंगे। तो जो इसका ऑयल है, घी है, उसको ऐसे प्रेस करें जिससे कि ये इसका घी निकल जाए और फिर इसको गरम-गरम जो चाशनी है उसमें डालेंगे। चाशनी थोड़ी सी गर्म ही होनी चाहिए, बहुत ठंडी चाशनी में इसके इसको डिप नहीं करेंगे। अगर आपकी चाशनी थोड़ी ठंडी हो गई है तो आप उसको फिर से गर्म कर लें, हल्का सा, हल्का गर्म चाशनी में ही इसको डालेंगे और फिर डाल के फिर एक साइड से इसको पलट देंगे।
और फिर इसमें 10-15 मिनट के लिए इसको डिप करके छोड़ देंगे। उसके बाद इसको निकालेंगे। तो मैंने इसको 10-15 मिनट के लिए इसे छोड़ दिया है इसी में डिप करके। उसके बाद इसको निकाल के प्लेट में रख लेंगे। तो एक एक निकालेंगे और फिर प्लेट में ऐसे रख लेंगे। तो सारे मालपुए ऐसे ही बना के और फिर रख लेंगे। तो आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे मालपुआ को प्लेट में लगा लिया है। इसके ऊपर थोड़ा सा चाशनी और डाल देंगे जिससे अच्छी तरह से और डिप हो जाए तो और भी टेस्टी लगेगा। आप ऐसे भी सर्व कर सकते हो मालपुआ को, लेकिन मैं इसको थोड़ा सा और टेस्टी बनाने के लिए मैं इसके ऊपर थोड़ा सा रबड़ी डाल रही हूँ। रबड़ी जो मैंने बचा के रखा था वो रबड़ी भी इसमें डाल देंगे। बहुत ही सॉफ्ट बन कर के ये मालपुआ तैयार होता है। इतना सॉफ्ट होता है कि मैं क्या बताऊँ, खाने में तो बिल्कुल मिठाई जैसा, गुलाब जामुन जैसा लगता है। तो फिर इसके ऊपर मैंने थोड़ा सा पिस्ता लगा दिया है, इसकी गार्निशिंग कर दी है, जिससे ये और भी देखने में भी अच्छा लग रहा है और खाने में भी इतना टेस्टी है कि मैं आपको बता नहीं सकती। तो आप एक बार मेरे स्टाइल से ज़रूर बनाइए, आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आने वाली हो। अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। Thanks for watching. मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।